प्यारे बच्चों, आज हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से एचसीएफ और एलसीएम निकालना सीखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन हमारा ये है, find the HCF and LCM of 60, 84 and 108 using prime factorization method. तो <clears throat> इसके लिए हम 60 को फैक्टराइज करेंगे। तो 60 को फैक्टराइज करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हो, 2 से हम डिवाइड करेंगे तो 2 30 या 60 हो जाएगा। फिर 30 को फिर से 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 15 या 30 हो जाएगा। फिर 15 को फिर 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 5 या 15 हो जाएगा। तो इस तरह से 60 का हमने फैक्टराइज कर लिया। ठीक इसी तरह से 84 को फैक्टराइज करेंगे तो 2 42 जा 84 हो जाएगा, फिर 2 21 जा 42 हो जाएगा, फिर 3 7 जा 21 हो जाएगा। ठीक इसी ढंग से हम 108 का भी फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। टू हंड्रेड, <clears throat> 108 2 से डिवाइड करेंगे, 2 5 जा 10, 2 4 जा 8, फिर 2 27 जा 54, फिर 3 9 जा 27, 3 3 जा 9। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि 60 का जो हमने फैक्टराइजेशन किया वो इस तरह से है, 2 into two into three into five, it means 2 की पावर 2 इंटू 3 इंटू 5। 84 को फैक्टराइज किया तो 2 into two into three into seven, it means 2 की पावर 2 इंटू 3 इंटू 7। ठीक इसी ढंग से 108 का फैक्टराइजेशन हम देखेंगे तो ये आएगा 2 की पावर 2 इंटू 3 की पावर 3। अब एचसीएफ को हम कंसीडर करते हैं। एचसीएफ को समझने के लिए हमको तीनों नंबर्स के फैक्टर को ध्यान से देखना पड़ेगा। तीनों नंबर्स के फैक्टर में जो कॉमन नंबर है पहले वो ध्यान दें। कॉमन नंबर की मिनिमम पावर है वो कितनी है, 2 की पावर 2 इंटू 3 की पावर 1। कॉमन नंबर हमारे पास दो ही प्राइम नंबर है, एक 2 है और एक 3 है, तो 2 की पावर 2 इंटू 3। इस तरह से एचसीएफ कितना आ गया, 12। एलसीएम देखेंगे तो तीनों नंबर का पहले हम दे-, फैक्टर देखेंगे। तीनों नंबर के फैक्टर में जो मैक्सिमम पावर की है पहले वो सारे नंबर, वो प्राइम नंबर्स लिखेंगे। तो आप देख रहे हो 2 की पावर 2 इंटू 3 की पावर 3।
into five into seven. इस तरह से जो एलसीएम है वो हमको मिल जाता है 3780। तो आई होप आप किसी भी नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से <clears throat> प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से एचसीएफ और एलसीएम निकाल सकते हो। अगेन <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। Use Euclid division algorithm to find the HCF of 135 and 225। First of all जब भी हम यूज करेंगे यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम तो हम ये देखेंगे इसमें दो नंबर्स हैं, वो दोनों में कौन ग्रेटर नंबर है। तो 225 ग्रेटर नंबर है, 135 स्मॉलर नंबर है। तो इसको हम यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम के फॉर्म में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, 225 में 135 से हम डिवाइड करेंगे। तो अगर हम डिवाइड करते हैं तो हम देख रहे हैं कि रिमाइंडर हमारे पास क्या आया, वो हमारे पास आया 90। क्वेश्चन क्या है, 1। <clears throat> अब यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम का जो फॉर्मेट होता है वो ये होता है a equal to B Q plus R. ध्यान रहे ये दो नंबर्स ए और बी दो नंबर हैं, आर हमारा क्या है, रिमाइंडर है, क्यू क्या है, हमारा क्वेश्चन है। इट मीन्स ए हमारा नंबर है और बी उसका डिवाइजर है। तो इसको अगर हम <clears throat> यूक्लिड मेथड से लिखेंगे तो 225 इक्वल टू 135 इंटू 1 प्लस 90। अगेन 135 हमारा क्या है, डिवाइजर है, 90 क्या है, रिमाइंडर है। तो हम 135 में 90 से हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो हम क्या पाएंगे, 135 इक्वल टू 90 इंटू 1 प्लस 45। फिर से हम देखें 90 हमारा क्या है, डिवाइजर है, 45 हमारा क्या है, रिमाइंडर है। फिर से हम देख रहे हैं कि 90 में हम 45 से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो क्या पाएंगे, 90 इक्वल टू 45 इंटू 2 प्लस 0। हम ये काम तब तक करेंगे जब तक कि हमारा रिमाइंडर 0 ना हो जाए। अब इस स्टेज पर आप देख रहे हो कि रिमाइंडर हमारा क्या है, 0 हो गया है। तो जो इसका डिवाइजर है, इट मीन्स यहां पर हम देख रहे हैं डिवाइजर क्या है, 45, वही इन दोनों नंबर का एचसीएफ होगा। आई होप आप इस क्वेश्चन को अच्छे से क्लियर कर लिए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, find the largest number which divides 248 and 1032 leaving remainder 8 in each case. इस क्वेश्चन का पहले हम सेंस समझ लिया जाए। क्वेश्चन का सेंस ये है कि 248 एंड 1032 में कौन सी लार्जेस्ट नंबर है जो दोनों को डिवाइड करे तो रिमाइंडर क्या आए, 8 है। इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों नंबर से जो लिविंग रिमाइंडर है उसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। जैसे 248 से हम 8 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 240 हो जाएगा। 1032 को 1032 माइनस 8 करेंगे तो 1024 हो जाएगा। अब ये हमारे पास दो नंबर मिल गए, कौन कौन से, 240 एंड 1024। इन दोनों का हम प्राइम फैक्टराइज करेंगे। 240 का भी प्राइम फैक्टराइज करेंगे, 1024 का प्राइम फैक्टराइज प्राइम फैक्टराइज करेंगे। तो 240 का प्राइम फैक्टराइजेशन हो जाएगा 2 की पावर 4 इंटू थ्री इंटू फाइव और <clears throat> 1032 का हो जाएगा 2 की पावर 3 इंटू थ्री इंटू फोर्टी थ्री। तो इस तरह से आप देख रहे हो एचसीएफ जो हमको मिलेगा वो <clears throat> हमको मिनिमम पावर देखना होता है। तो हम दोनों में देखें, दोनों के फैक्टर्स को देखें तो 2 की जो मैक्स पावर है वो 2 की पावर 4 है मैक्सिमम और मिनिमम कितनी है 2 की पावर 3, तो एक हमारा आ जाएगा 2 की पावर 3 इंटू थ्री। यही दो 2 और 3 ही प्राइम नंबर्स हैं जो दोनों में कॉमन है और इसकी मिनिमम पावर हमको लेनी है तो 2 की पावर 3 इंटू थ्री। इस तरह से हमारा एचसीएफ कितना हो जाएगा 24। आई होप आप इस क्वेश्चन को अच्छे से क्लियर कर लिए।